नमस्कार दोस्तों, Tech home tips में आपका स्वागत है। आज आपके लिए लाई हूँ उत्तराखंड की स्पेशल फूड रेसिपी। हम बनाएंगे काली उड़द दाल का chainsoo. दोस्तों, उत्तराखंड में ये बहुत फेमस है और हर घर में ये बनता है और सबसे अच्छी बात है पौष्टिकता से भरपूर है। इसमें प्रोटीन और मिनरल होते हैं, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है और सबसे अच्छी बात है एनर्जी लेवल को बना के रखता है और हमारे बॉडी में जो दर्द होता है ना उसे भी कंट्रोल करता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या कर रही हूँ, दाल को साफ़ कर लेंगे। छोटे मोटे इसमें कंकड़ होते हैं, उन्हें ध्यान से साफ़ कर लीजिएगा। देखिए छोटे छोटे होते हैं। अभी क्या करूँगी मैं, इसको धोऊंगी पानी से। बहुत सारे लोग ये स्टेप नहीं करते हैं, पर मैं रिकमेंड करूँगी कि आप करो। एक तो इससे दाल साफ़ हो जाती है और ऊपर से जो छोटे मोटे कंकड़ हमें नहीं दिखाई दे रहे होते ना, वो भी हट जाते हैं। कैसे हटते हैं? जब आप इसे पानी में डालते हो तो ये देखिए ऊपर इस तरह से तैरने लगते हैं। आप इन कंकड़ों को हटा दीजिए। अगर आप नए हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है आपको उत्तराखंड की दालों के बारे में, तो ये अच्छा स्टेप है। और फिर पानी निथारने के लिए मैं ऐसी छन्नी में रख दूँगी, सारा पानी निकल जाएगा और सबसे मज़ेदार बात है दाल भी साफ़ हो जाएगी। तो बस इस तरह से दाल साफ़ करके एक कढ़ाई ले लेंगे लोहे की। अगर एक्चुअली उत्तराखंड का फूड इंजॉय करना चाहते हैं ना टेस्ट, तो लोहे की कढ़ाई में बनाइए। अब इस दाल को मैं बिल्कुल सेम आंच पे भून लूँगी बिना तेल के। बिल्कुल ड्राई हमें रोस्ट करना है इसको। और जब आप इसे भूनेंगे ना तो तो आप देखेंगे कि दो से ढाई मिनट के अंदर बिल्कुल बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी आपको और दाल हमारी अच्छे से भून जाएगी। तो बिल्कुल देखिए इससे ड्राई भी हो गई और दाल हमारी अच्छे से भुन भी गई। अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में और हल्का सा बिल्कुल ठंडा करेंगे, पूरी तरह ठंडा नहीं करेंगे, हल्का सा गुनगुना रखने तक ठंडा करेंगे इस दाल को हम। और दूसरी तरफ लोहे की कढ़ाई वही वाली है, इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। अगेन फूड एंजॉय करना चाहते हैं उत्तराखंड का तो सरसों के तेल में बनाइए। दाल को देखिए थोड़ी ठंडी हो गई है तो मैंने इसको एक ग्राइंडिंग जार में डाल लिया है। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हमें इसे दरदरा पीसना है। देखिए इस तरह से, बिल्कुल बारीक नहीं पीसेंगे, दरदरा पीसेंगे। उत्तराखंड में तो हम सिलबट्टे में पीसते हैं, पत्थर का होता है जो, पर अभी क्योंकि अवेलेबल नहीं है तो इसे ग्राइंडिंग जार में ही पीस रही हूँ। यहाँ सरसों का तेल गर्म हो गया है तो मैंने उसमें डाल दी थोड़ी सी हींग, दो साबुत लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा और सात से आठ दाने काली मिर्च के। इन्हें अच्छे से भूनने के बाद डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच जखिया। जखिया उत्तराखंड का बीज है, अगर आपके पास नहीं है तो आप सरसों के दाने भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से भून लूँगी और इसके साथ दो बड़ा चम्मच मैंने लहसुन काटा है बारीक सा वो, और एक हरी मिर्च काटी है बारीक, उसे भी डाल देंगे। लहसुन का फ्लेवर ही इसमें बहुत कमाल देता है, तो ये स्किप मत कीजिएगा अगर आपको रियल टेस्ट चाहिए तो। अभी देखिए लहसुन हल्का सा सुनहरा हो गया है, तो अब हम क्या करेंगे, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी। हल्दी के साथ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया, धनिया का पाउडर। बस दोस्तों यही बेसिक मसाले हैं इसके। उत्तराखंड के फूड की खास बात तो आपको पता ही है, सादगी। जो वहाँ के लोगों की खास बात है वही उसके फूड की खास बात है। तो अभी जो हमने दाल डाली थी वो मैं इसमें डाल दूँगी और इसे भूनेंगे। ये सिंपल सादा फूड इतना टेस्टी है ना कि आप उंगलियां चाट कर खाने पे मजबूर हो जाएंगे। तो अभी क्या करेंगे, इसको बहुत अच्छे से हम सिम आँच पे भूनेंगे, लगभग दो मिनट तक और भूनूंगी। और अभी बीच में क्या कर रही हूँ, एक मिनट हो गया है भूनते हुए, तो नमक डाल रही हूँ एक चम्मच। नमक आप बाद में एडजस्ट कर लीजिएगा अगर आपको कम लग रहा है तो, पर ज़्यादा मत डालिए, शुरुआत में कम सही है, बाद में हम एडजस्ट कर लेंगे। तो अब भूनते भूनते देखिए दाल ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। देखिए अगर आप ध्यान देंगे तो तेल निकलना शुरू हो गया है। तो अब बारी आती है इसमें पानी डालने की। तो यहाँ पर मैं पाँच कप पानी डाल रही हूँ। दोस्तों मैंने तीन चौथाई कप यानी थ्री फोर्थ कप मैंने दाल ली थी और उसमें मैं पाँच कप पानी डाल रही हूँ। अभी बहुत पतला लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे पकेगा गाढ़ा होगा और थिक हो जाएगा। दोस्तों कुछ लोग इस स्टेज पे गरम मसाला भी डालते हैं, मैं नहीं डालती क्योंकि मुझे पसंद नहीं आता है। तो अगर आपको डालना है तो आप आधा चम्मच गरम मसाला डाल सकते हैं। अब एक उबाल आ गया था तो ढक्कन लगा के इसको पंद्रह मिनट कुक होने के लिए छोड़ दिया है। पंद्रह मिनट बाद देखिए कुछ इस तरह का इसका टेक्सचर हो गया है, कलर बहुत प्यारा हो गया है और खुशबू तो इतनी कमाल की आएगी ना आपके घर में कि मतलब इतना टेम्पटिंग हो जाएगा। एक बार ट्रस्ट मी बना लीजिए, अगर अभी तक आपने chainsoo नहीं खाया है तो एक बार मेरे कहने से बना लीजिए, आप हर बार बनाएंगे। अभी इसको चेक करती हूँ, देखिए इसका जो टेक्सचर है दाल के दाने में दबा के देख रही हूँ, पक गई है अच्छे से, यानी कि chainsoo बन के तैयार है। इंतज़ार की घड़ियाँ लगभग ख़त्म हो गई हैं, हमारा chainsoo बन के तैयार हो गया है। उत्तराखंड का, हमारा क्या उत्तराखंड का स्पेशल chainsoo बन के तैयार हो गया है इनफैक्ट। तो देखिए कलर और टेक्सचर सब परफेक्ट है। हमारे यहाँ पर इसको भात के साथ खाते हैं, भात यानी कि राइस। उत्तराखंड में राइस को भात कहते हैं। कोई भी वैरायटी का कित-, कितना भी अच्छा राइस लो, हम उसे भात ही कहते हैं। तो भात के साथ chainsoo का मज़ा ही निराला है। तो आप भी घर में बनाइए, खाइए, औरों को भी खिलाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये उत्तराखंड का chainsoo कैसा लगा। दोस्तों मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट दीजिए। और ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। और भी उत्तराखंड की रेसिपीज़ आपके लिए लाती रहूँगी, तो चैनल पर बने रहिएगा।